नमस्कार दोस्तों ये वस लिगल में आपका स्वागत और आज हम बात करेंगे लिगल पॉइंट के उपर और क्या-क्या चार्जिस और कौन-कौन से चार्जिस इंदरानी मुखर जी के उपर फ्रेम किये गे डेली पुलिस के दवारा और मुंबई पुलिस के दवारा और उसके बाद मुंबई पुलिस के दवारा इन्वेस्टिकेशन की गई और इन्वेस्टिकेशन के दौरान ये शीना बोरा मडर केस 2012 में हुआ और शीना बोरा का मडर हुआ और इसमें इंदरानी मुखर जी को accused माना गया और उसके साथ उनके driver को भी co accused माना गया और साथ साथ में इंदरानी मुखर जी के family के और उनके father भी इसमें उनका भी इस case के अंदर involvement रही और उनके उपर जो charges लगे वो charges मुंबई पुलिस के द्वारा फ्रेम किए गए after the investigation और जो ये charges फ्रेम हुए ये इसमें IPC की दारा 302 murder और इसके साथ kidnapping 362 की दारा murder की भी लगाए गई और 201 IPC की दारा evidence को destroy करने और 34 common intention को भी इसके अंदर charges फ्रेम किये और उसके बाद इसके इसको CBI के सामने सौंप दिया गया और CBI ने इसमें investigation की गई और उसके बाद investigation करने के बाद इंदरानी मुखर जी को ये अभी भी मुंबई की jail में बंद है और इंदरानी मुखर जी के द्वारा कम से कम चार बार bail application को दार किया गया है और सबसे पहले जब उन्होंने bail application को 2017 में दार किया गया तो उस टाइम उन्होंने जो bail application के अंदर जो content को लिखा था उन्होंने लिखा था कि उनको medical facility प्रोवाइड नहीं हो रही है इस वज़ा से उन्हें bail grant की जाए पर लेकिन कोट ने जब तथ्यों को देखा और कोट ने कहा और कोट ने ये पूरी तरह से कहा कि जो इंदरानी मुखरजी के उपर charges लगे है वो बहुत ज़ादा संगीन है इसके तहत इनको इसमे bail grant नहीं की जा सकती और उसके बाद फिर इंदरानी मुखरजी के दवारा 2018 में और bail application को लगाए गया और फिर उन्होंने कहा कि कि इसमें जो ये investigation हो रही है इस investigation में time लग रहा है और trial में भी थोड़ा सा time जादा लग रहा है पर कोट ने उनकी इस दलील को नहीं सुना और उनकी इस bail application को फिर से खारिज कर दिया गया और उसके बाद फिर इंदरानी मुखरजी के दवारा 2019 में दवारा से bail application को लगाया गया और इसमें कोट ने कहा कि इंदरानी मुखरजी evidence को destroy कर रही है और उसके साथ साथ जो की witnesses है उनको भी प्रोलोबन दे रही है और उसके साथ इस से भी इस तत्थेव पर उनकी इस bail application को भी reject कर दिया गया और उसके बाद 2021 में इंदरानी मुखरजी के दवारा दवारा से एक bail application को लगाया गया उसे भी कोट कोट ने reject किया कि इनके उपर जो charges लगे है वो सारे non available charges है खासकर murder के charges, kidnapping के charges और उसके साथ evidence को destroy करने का एक बहुत बड़ा charge इनके उपर लगा है इस कम से कम 68 witnesses जो ये charges फ्रेम हुए और जो इसमें witnesses को involve किया गया इसमें witnesses लगभग 68 थे और इसमें जो prime witness था वो था इंदरानी मुखरजी का driver और इसमें उससे भी तथ्यों को खंगाला गया और उन्होंने ये confess किया कि और उन्होंने अपने आपको भी इसमें confess किया कि उनके द कर्लमेंट रही murder case में और उसके बाद इसमें कम से कम 68 witnesses को examine किया गया और कुछ witnesses को छोड़ दिया गया अभी भी कुछ witnesses इसमें इस तरह के है जिने भी prosecution ने भी examine करना है और examine करने के बाद ही आगे का आगे की रहा clear हो पाएगी और उसके बाद इंदरानी मुखर जी को एक ये उनके उपर court ने कहा उनके उपर charges है कि वो witnesses को भी destroy कर सकती है और जो witnesses के साथ साथ जो तथे है उसको भी temper कर सकती है तो इस ground पर उनकी bail application को भी खारिज कर दिया गया और उनके द्वारा ये जो bail application ने मुंबई हाई court में भी लगाईगी सुप्रिम कोट में भी लगाईगी औ और additional session judge मुंबई में भी उनके द्वारा इन bail application को present किया गया पर इनके उपर जो charges थे वो बहुत जादा घातक है और इन charges को आप non-bailable का नाम भी दे सकते हैं और non-bailable का होने के साथ उनको इनको इनकी ये bail bail reject कर दीगी और आज के समय में इंदरानी मुखर जी जेल के अंद अधार जाद कोट ने जेल अथोर्टी से भी उनके तथ्यों को मांगा गया और जेल अथोर्टी जने अपने एफडेविट को कोट में पेश किया और अपने अफडेविट में उन्हें कहा कि हम इंदरानी मुखर जी की regular regular check-up कर रहे हैं और उन्हें हम regular doctor के doctor से दिखा रहे ह और उनको हम regular ही doctor उनको check-up करते हैं और उनका हालचाल पूछते हैं और उन्हें हम medical जो facility है उसको हम पूरा provide कर रहे हैं ये prisoner authority के दवारा court के अंदर एफडेविट को फाइल किया गया और CBI के दवारा भी court के अंदर एफडेविट फाइल किया गया कि इंदरानी मुखर जी क को बेल गरांट ना की जाए क्यूंकि उनके दवारा murder, kidnapping और तत्यों को destroy करने जैसे charges उनके उपर लगे हैं और आप मेरे इस वीडियो को like करें, share करें और मेरे चैनल US Legal को जुरूर subscribe करें